एक लॉयर की वाइफ का टीनेजर के साथ अफेयर हो जाता है। लॉयर को ये बात पता चलती है, लेकिन उसका भी अफेयर चल रहा था। मूवी में ट्विस्ट और टर्न्स आते हैं और आगे क्या हुआ ये हमें एक्सप्लेनेशन में पता चलेगा। Hello friends, welcome to Watcher Addictive. आज हम एक्सप्लेन करने वाले हैं एक साउथ कोरियन मूवी को जिसका नाम है A Good Lawyer's Wife. बात करें इसकी I am D B rating के बारे में जो है six point three out of ten star. Movie के स्टार्ट होते ही हम यंग नाम के बंदे को देखते हैं। वो लॉयर होता है और एक क्राइम सीन पर पहुंच जाता है। इस क्राइम सीन पर मर्डर करके उनकी बॉडीज़ को दफना दिया गया था। यंग का एक क्लाइंट होता है, उसके फादर की बॉडी भी इसमें थी। यंग का क्लाइंट इस सबसे बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो गया और वो पुलिस से झगड़ने लगता है। इस झगड़े को सॉल्व करते हुए यंग एक गड्ढे में गिर जाता है। इसके बाद हमें उसकी वाइफ यून को दिखाया जाता है। ये साइकिल राइड कर रही थी और एक टीनेजर उसका पीछा कर रहा था। फिर अचानक से वो रास्ते में गिर जाती है। ये टीनेजर नोटिस करता है और वहाँ से चला जाता है। फिर हम देखते हैं उसकी मदर इन लॉ उसके बेटे का ख्याल रख रही थी। जब उसकी मदर इन लॉ ने उसे घर पर छोड़ा तब उसका बेटा उससे पूछता है, क्या ग्रैंड मदर को पता है मैं अडॉप्टेड हूँ? ग्रैंड मदर को पता था। यून उससे कहती है, तुम्हें कोई भी एम्बेरस होने की ज़रूरत नहीं है, तुम मेरे बेटे हो, इस बात को हमेशा याद रखो। इसके बाद हम रात में देखते हैं यंग किसी लड़की के पास होता है और फिर घर आकर शावर वगैरह लेता है। यहाँ पर हम देखते हैं उसकी बॉन्डिंग अपने बेटे के साथ बहुत अच्छी है। फिर आज रात ये तीनों साथ में सो जाते हैं। यंग यून से कहता है, कल मेरे फादर मेंटल हॉस्पिटल से निकलने वाले हैं, प्लीज़ उन्हें पिकअप कर लेना। फिर अगले दिन यून ने अपने फादर इन लॉ को पिकअप कर लिया। जब उसके फादर इन लॉ यून से मिलते हैं तब वो कहते हैं क्यों ना हम घर जाने से पहले बियर लें। फादर इन लॉ को बहुत सारे हेल्थ प्रॉब्लम्स थे, लेकिन फिर भी वो उन्हें अलाउ कर देती है। इसके बाद यून अपने काम पर जाती है। उसका एक स्टूडियो है जहां पर वो लड़कियों को डांस सिखाती है। मूवी के फर्स्ट सीन में हमने जिस टीनेजर को उसका पीछा करते हुए देखा था वो टीनेजर उसके पास आता है। वो भी डांसिंग सीखना चाहता था। वहाँ की असिस्टेंट उससे थोड़े क्वेश्चन पूछती है, तब वो डर जाता है और वहाँ से वापस चला जाता है। घर पर ही यून का बेटा उससे कहता है, मैं अडॉप्टेड हूँ, इस वजह से सारे बच्चे मुझे चिढ़ाते हैं। यून ने उससे कहा, जब मदर की डिलीवरी होती है तब उसे बहुत तकलीफ़ होती है और जिस तरह से तुम मेरी लाइफ में आए थे मुझे बहुत खुशी हुई थी। वो उसे बहुत प्यार करती है और उसे कभी भी अलग नहीं समझती। फिर आज रात यून और यंग इंटीमेट हो जाते हैं। यून ने आजकल नोटिस किया है कि वो सेटिस्फाई नहीं हो पाती। वो फिर हॉल में जाकर योगा कर रही थी। इसके बाद हम देखते हैं जो टीनेजर उसका पीछा कर रहा था वो उसका नेबर भी था। वो उसे रात में भी दूरबीन से देख रहा था। अगले दिन यून ने नोटिस किया वो लड़का और उसके फादर हमेशा झगड़ते रहते हैं। आज भी उन दोनों में बहुत बड़ी फाइट हुई थी। फिर उस लड़के को घर से निकलता देख यून उसका पीछा करती है। वो डायरेक्टली एक थिएटर में जाता है जहां पर अडल्ट मूवी चल रही थी। थिएटर में वो अकेला होता है, इसलिए मूवी अभी तक प्ले नहीं हुई थी। फिर यून ने भी उसी मूवी का टिकट बाय किया। दूसरी तरफ हम देखते हैं यंग का जिस लड़की के साथ अफेयर चल रहा था उसका नाम किम होता है। यंग फिर से किम के पास आया हुआ था। वो यंग से कहती है, मुझे लगता है मैं प्रेग्नेंट हूँ। यंग कहता है, तुम कंफर्म करने के लिए टेस्ट करवा लो। जब वो यहाँ पर होता है तब किम के दरवाजे पर कोई नॉक करता है। किम ने उस आदमी से कहा था मैं घर पर नहीं हूँ, लेकिन फिर भी वो आदमी उसके घर पर पहुँच गया था।
यंग पूछता है ये आदमी कौन है, लेकिन किम इस बात को इग्नोर कर देती है। दूसरी तरफ हम देखते हैं यून जिस लड़के के पीछे थी उसका नाम शिन होता है। उन दोनों ने मूवी देखी। फिर उसके बाद यून उससे कहती है हम दोनों एक दूसरे को जानते हैं, तुम मेरे सामने ही रहते हो। शिन उसे लंच करने के लिए इनवाइट करता है और दोनों लंच करने के लिए एक जगह पर आते हैं। ये लोग बहुत सारी बातें करते हैं। इसके बाद हम देखते हैं आज यंग को पता चलता है किम एक्चुअल में प्रेग्नेंट है, जिस वजह से वो टेंशन में था। इसी के साथ साथ डॉक्टर का भी फ़ोन उसे आता है। उसके फादर की भी तबीयत बहुत ख़राब थी, उनके पास जीने के लिए बहुत ही कम समय बचा हुआ था। इन सारी वजह से वो बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो जाता है और बहुत सारी दारू पी लेता है। अगले सीन में हम देखते हैं वो किम को हॉस्पिटल में लेकर आता है, वो उसका अबॉर्शन करवा देता है। इसके बाद यंग यून अपने फादर और मदर को लेकर डॉक्टर के पास आया। डॉक्टर उसके फादर को समझाते हैं अगर आपने अपनी लाइफ स्टाइल चेंज नहीं की तो आपके पास जीने के लिए बहुत ही कम समय बचेगा। लेकिन उसके फादर इस बात को थोड़ा सा भी सीरियसली नहीं लेते। चेकअप के बाद तुरंत ये सब स्मोक कर रहे थे। यंग हमेशा घर पर लेट आता है, जिस वजह से उसका बेटा यून से पूछता है फादर अभी तक घर पर क्यों नहीं आए, क्या वो झूठ बोल रहे होंगे। यून को इस बात पर हंसी आई, लेकिन फिर भी उसके मन में डाउट था, तो वो जाकर यंग को देख कर आती है, लेकिन यंग अपने ऑफिस में ही था। फिर रात में यून अपने फ्रेंड के साथ बात कर रही थी। वो उसे बता रही थी कि मुझे लगता है शादी के बाद मैं बहुत ज़्यादा सेटिस्फाई रहूँगी, लेकिन शादी से पहले मेरी लाइफ में बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट थी। फिर अगले सीन में हम देखते हैं यंग यून से कहता है कॉन्फ्रेंस के लिए मैं दो तीन दिन के लिए बाहर जा रहा हूँ, लेकिन एक्चुअल में वो किम के साथ हॉलीडे पर जा रहा था। दूसरी तरफ घर की सफाई करते यून ने सारी चीज़ें बाहर निकाली। उसमें एक लाइट उसे मिलती है। वो पहले माउंटेन ट्रैकिंग किया करती थी, फिर अब उसने डिसाइड किया वो शिन के साथ जाएगी। इसके बाद हम देखते हैं वो दोनों ट्रैकिंग पर जाते हैं। ट्रैकिंग करते टाइम शिन यून से कहता है कुछ महीनों के बाद मैं हमेशा के लिए अमेरिका जाने वाला हूँ, अगर तुम चाहो तब तक मेरे साथ अफेयर कर सकती हो। यून इस पर सिर्फ हंस देती है। ऊपर माउंटेन पर चढ़कर ये आराम कर रहे थे, तभी शिन यून को किस कर लेता है। इसी के साथ इनका अफेयर स्टार्ट हो जाता है। दूसरी तरफ हम देखते हैं यंग किम के साथ एंजॉय कर रहा था, लेकिन अचानक से उसके फादर की तबीयत बहुत ख़राब हो गई। उन्हें हॉस्पिटल में एडमिट किया जाता है। वो जल्दी से घर पर वापस आ रहा था। किम उसके साथ गाड़ी में ही इंटीमेट होने लगती है। दूसरी तरफ हम देखते हैं एक डिलीवरी मैन अपने फ्रेंड के साथ बहुत ड्रंक हो गया। बहुत ज़्यादा रात हो चुकी थी। फिर ये दोनों एक दूसरे के सामने सामने आ जाते हैं। यंग उस आदमी को टक्कर मार देता है। उस आदमी को बहुत ज़्यादा चोट आ गई थी। वो जल्दी से उस आदमी को अपने गाड़ी में डालता है और एक हॉस्पिटल में छोड़ देता है। फिर किम को घर छोड़ने के बाद वो अपने फादर के पास हॉस्पिटल में आया। उसके फादर खून की उल्टियाँ कर रहे थे। इन सब बातों को देखकर वो डिस्टर्ब हो गया था। यून उसके पास आकर उसे सहारा देती है। सारी चीज़ों को उसने बहुत अच्छी तरह हैंडल किया था। कुछ ही दिनों में यंग के फादर की डेथ हो जाती है। वो अपने फादर का सामान देख रहा था, अपनी फैमिली के साथ टाइम स्पेंड कर रहा था। फिर उसकी मदर ने कहा लाइफ में पहली बार मैं सही तरीके से फ्री हूँ, उसके फादर तो ऑलरेडी मेंटल हॉस्पिटल में थे। उसकी मदर ने उनके लिए वेट नहीं किया था, उनका ऑलरेडी किसी और के साथ अफेयर चल रहा था। वो उनके साथ खुश हैं और उन्हीं के साथ रहना चाहती है। फिर जब यंग और यून अकेले होते हैं तब यंग उसे कहता है तुमने सारी चीज़ें बहुत अच्छे से हैंडल की, उसे बहुत अच्छा लगा और इसके लिए वो थैंकफुल था। वो यून से प्यार तो करता है लेकिन अपनी चीटिंग की आदत नहीं छोड़ पाता। इसके बाद अगले सीन में हम देखते हैं यून और शिन फिर से मूवी देखने के लिए आए हुए थे और यहीं पर ये दोनों इंटीमेट हो जाते हैं। यंग ने जिस डिलीवरी मैन को हिट किया था वो उसके पास रिक्वेस्ट करने के लिए आया था। वो कहता है प्लीज़ कोई भी चार्जेस मत लगाना। उसकी पूरी फैमिली उस पर डिपेंडेंट थी। यंग उसे हाँ कहता है पर वो इसे इग्नोर कर देता है। फिर अगले सीन में यून और शिन यून के स्टूडियो में अकेले थे। यून उसके साथ इंटीमेट होने वाली थी, तभी शिन के फादर ने उन दोनों को पकड़ लिया। शिन के फादर बहुत ज़्यादा गुस्सा थे और वो यून को कन्फ्रंट कर रहे थे। तभी शिन ने जाकर अपना हाथ कांच पर मार दिया, उसके हाथ से खून आने लग गया था, इसलिए फादर उसे हॉस्पिटल लेकर जाते हैं। घर पर यून जब अपने बेटे के साथ थी तब उसका बेटा कहता है अगर तुम मुझे नहीं बताती कि मैं अडॉप्टेड हूँ तब बहुत सही होता। यून कहती है तुमसे कुछ भी छुपाना गलत होता और मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ। अगले सीन में हम देखते हैं यंग की मदर अपनी न्यू पार्टनर के साथ इस कंट्री को छोड़कर जा रही थी। उन्हें छोड़ने के लिए यंग की पूरी फैमिली एयरपोर्ट पर आती है। इसके बाद हम देखते हैं शिन के फादर को पता चलने के बाद भी शिन यून से मिलने के लिए आता है। इन दोनों ने अपना अफेयर कंटिन्यू रखा था। इन सब बातों से परेशान होकर शिन के फादर डायरेक्टली यंग के पास आते हैं और वो उसे सारी बात बता देते हैं। एक्चुअल में उन्होंने शिन के पीछे एक प्राइवेट डिटेक्टिव लगाया था, इसी वजह से उन्हें पता चला था। सारे एविडेंस उन्होंने दिखाए। इस बात से यंग डिस्टर्ब हो जाता है। वो शिन के फादर को यहाँ से निकल जाने के लिए कहता है। वो रात में घर पर आता है। इसके बारे में वो यून से कोई भी बात नहीं करता। आज रात वो शांति से सो गए। अगले दिन हम देखते हैं यंग ने जिस डिलीवरी मैन को हिट किया था वो उसके घर का रास्ता ढूंढ रहा था। चलते चलते वहीं यंग के बेटे से मिलता है। उसे गाड़ी में बिठाकर एक सुनसान बिल्डिंग पर लेकर आता है। ये डिलीवरी मैन बहुत डिस्टर्ब था। यंग ने उस पर चार्जेस लगा दिए थे जिस वजह से उसकी जॉब चली गई। डिलीवरी मैन को पता था यंग और किम एक साथ गाड़ी में क्या कर रहे थे। ये उसके अकेले की गलती नहीं थी, लेकिन फिर भी उसे ही सारी पनिशमेंट मिल रही थी। डिलीवरी मैन को लगता है जॉब चले जाने के बाद उसकी पूरी लाइफ बर्बाद हो चुकी है, जिसका दोषी वो यंग को ही मानता है। इसी का बदला लेने के लिए उसने उसके बेटे को बिल्डिंग से नीचे फेंक दिया। ये डिलीवरी मैन पहले नेशनल प्लेयर हुआ करता था। वो वंडर करता है उसकी लाइफ यहाँ कैसे पहुँची। फिर उसने भी सुसाइड कर ली। अपने बेटे की बॉडी को पहचानने के लिए यंग और यून को बुलाया जाता है, जिसे देखकर ये दोनों बहुत रोते हैं। ऐसे ही कुछ टाइम बीत जाता है। ये दोनों घर पर आते थे और बहुत रोते थे। यंग को पता था यून उस पर चीट कर रही है। इस बात से वो और भी ज़्यादा गुस्सा था। उसने फिर किम को यून के सामने ही कॉल लगाया।
यून ये सब सुन रही थी। वो उससे पूछता है क्या तुम्हें इससे कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ता? यून कहती है तुम्हें जो अच्छा लगे वो तुम कर सकते हो। यंग उस पर बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाता है। वो कहता है तुम एक टीनेजर के साथ कैसे अफेयर कर सकती हो? यून भी उस पर गुस्सा हो गई, तुमने भी तो अफेयर किया था। वो दोनों एक दूसरे को माफ़ नहीं कर सकते। इन दोनों में झगड़ा होने लगता है। इस झगड़े की वजह से यून के हाथ में चोट लग जाती है। फिर यंग उसे हॉस्पिटल लेकर आता है। इसके बाद यून को उसने घर पर छोड़ दिया और किम से मिलने के लिए उसके घर पर चला जाता है। किम उसे कहती है आज रात मैं घर पर नहीं हूँ, लेकिन यंग उसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी। वो उसके घर पर आकर ज़बरदस्ती डोर नॉक करता है। आज रात किम किसी और के साथ थी। इस बात से यंग को बहुत बुरा लगता है और वो उससे ब्रेकअप कर लेता है। यून को भी किसी की ज़रूरत थी, वो शिन को बुलाती है और ये दोनों इंटीमेट हो जाते हैं। घर आने के बाद वो आइसक्रीम खा रही होती है। फिर डायरेक्टली अगले सीन में हमें दिखाया जाता है वो हॉस्पिटल में थी। वो अब प्रेग्नेंट है, वो कभी भी मदर नहीं बन सकती थी। इसी वजह से उन्होंने अपने बेटे को अडॉप्ट किया था। वो प्रेग्नेंट है, ये एक तरह का मिरेकल था। अब बहुत दिन बीत चुके थे, यंग और यून अलग अलग रह रहे थे। यंग को जब पता चला यून प्रेग्नेंट है तब वो उसके पास आकर कहता है प्लीज़ फिर से मेरे पास आ जाओ। यून उसे मना करती है। वो कहती है ये बच्चा तुम्हारा नहीं है। यंग कहता है जब मैंने एक बच्चे को अडॉप्ट किया था तब मैं उसे अपना ही मानता था, मुझे तब भी कोई फ़र्क नहीं पड़ा था और अब भी नहीं पड़ेगा। वो फिर से कहता है प्लीज़ मेरे पास आ जाओ। यून इस बार भी उसे मना कर देती है। पहले यंग ने उस पर चीट किया था, वो उसे टाइम नहीं दे पाता था और उसकी ज़रूरतों को पूरा नहीं करता था। इस वजह से यून ने उस पर चीट किया था। अब वो अपने बच्चे को पाकर अपनी लाइफ को आगे बढ़ाना चाहती है। वो इस सब से मूव ऑन कर चुकी थी। इसी के साथ मूवी एंड हो जाती है। I hope आपको एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा होगा। अगर आपको एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में।